नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आज है 5 सितंबर, दिन शनिवार। तो चलिए बिहार के 15 बड़ी खबरों के बारे में आगे इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से सभी कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप उसे कमेंट में ज़रूर लिखें और अपनी तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को ज़रूर कर दें। तो बिहार में कोरोना संक्रमण की संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब तक कोरोना महामारी की संख्या एक लाख चौवालीस हज़ार एक सौ चौंतीस हो चुकी है। बिहार में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 1978 मामले सामने आए हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में छह लोगों की मौत हो गई है। बिहार में अब तक कुल मरने वालों की संख्या 728 तक पहुंच गई है। राज्य में अब तक कुल एक लाख चौबीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में पंद्रह सौ बहत्तर संक्रमित मरीज स्वस्थ हुए हैं। अगली बड़ी खबर, जल्द ही राजधानी पटना की सड़कों पर दौड़ेगी सीएनजी बसें, सफल हुआ ट्रायल रन। राजधानी पटना की सड़कों पर अब सीएनजी बसें चलने को तैयार है। सीएनजी बसों का परिचालन शुरू करने के लिए बहुत ही जल्द घोषणा की जाएगी। पुराने डीजल चलित बसों को सीएनजी में कन्वर्ट करने की प्रक्रिया भी राजधानी में सफल ट्रायल रन किया गया है। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर बिहार राज्य पथ परिवहन निगम की ओर से पटना नगर निगम सेवा में परिचालित होने वाली 20 डीजल चलित आयसर बसों को सीएनजी में कन्वर्ट किया गया है। सभी बसों में बत्तीस सीटर हैं। राजधानी पटना में सघन मास्क चेकिंग अभियान शुरू, बिना मास्क के पकड़े जाने पर देना होगा जुर्माना। पटना में शुक्रवार से 10 दिनों का सघन मास्क चेकिंग अभियान आरंभ हो गया। अगर बिना मास्क के पकड़े गए तो जुर्माना देना होगा। कोविड 19 के संक्रमण की रोकथाम एवं बचाव के लिए पटना जिला में 4 सितंबर से 14 सितंबर तक सघन मास्क चेकिंग अभियान चलाने का निर्देश जिला अधिकारी कुमार रवि ने दिया है। पटना शहर में इसके लिए कई टीमों का गठन किया गया है, जिनके द्वारा इसकी जांच होगी। इसके लिए पटना शहर में भी 17 टीमें सड़क पर निकलेगी तथा मास्क के प्रयोग की जांच की जाएगी। सार्वजनिक स्थलों पर बिना मास्क के पकड़े जाने पर जुर्माना करने तथा राशि की वसूली करने का निर्देश इन्हें दिया गया है। चुनाव आयोग का ऐलान, 29 नवंबर से पहले पूरे हो जाएंगे बिहार विधानसभा चुनाव। भारत निर्वाचन आयोग ने कहा कि बिहार विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान सही समय पर किया जाएगा। आयोग बिहार चुनाव के समय ही पैंसठ सीटों पर उपचुनाव भी कराने की तैयारी है। चुनाव आयोग के मुताबिक बिहार विधानसभा चुनाव को 29 नवंबर 2020 से पहले पूरा करना है। उसी समय के आसपास विभिन्न राज्यों के चौंसठ विधानसभा और एक लोकसभा सीट पर उपचुनाव कराया जाएगा। बता दें कि वर्तमान बिहार विधानसभा का कार्यकाल 29 नवंबर को समाप्त हो रहा है।
गया का विश्व प्रसिद्ध विष्णुपद मंदिर सार्वजनिक संपत्ति, पटना हाईकोर्ट। पटना हाईकोर्ट ने शुक्रवार को कहा कि गया का विश्व प्रसिद्ध विष्णुपद मंदिर सार्वजनिक संपत्ति है। मंदिर किसी की निजी संपत्ति नहीं हो सकती है। साथ हाईकोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि विष्णुपद मंदिर के पुजारियों के हितों की रक्षा की जाएगी। बता दें कि विष्णुपद मंदिर के रखरखाव और बोर्ड प्रबंधन की जानकारी देने के लिए पटना हाईकोर्ट ने गया डीएम और मंदिर प्रबंधक से जवाब तलब किया था। सीएम नीतीश का बड़ा ऐलान, दलित परिवार में किसी की हत्या हुई तो परिवार के एक सदस्य को मिलेगी नौकरी। जी हां, इस वक्त एक बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है। बिहार विधानसभा चुनाव से ठीक पहले सीएम नीतीश ने बड़ा दलित कार्ड खेला है। सीएम ने बैठक में एक बड़ा निर्णय लेते हुए अधिकारियों को यह आदेश दिया है कि अगर किसी भी दलित परिवार में किसी की हत्या होती है तो उनके परिवार के किसी भी एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी जाएगी। अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत सतर्कता मीटिंग में मुख्यमंत्री ने यह बड़ा निर्देश लिया है। सीएम नीतीश ने कहा कि अनुसूचित जाति या जनजाति के पीड़ित परिवार को सरकार की ओर से आर्थिक मदद की जा रही है। एस टेट परीक्षा में क्वेश्चन पेपर लीक का मामला, हाईकोर्ट ने फैसला रखा सुरक्षित। पटना हाईकोर्ट ने वर्ष 2019 की राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी एस टेट को गत 16 मई को रद्द किए जाने के विरुद्ध दायर हुई रिट याचिकाओं पर सुनवाई पूरी करते हुए अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। न्यायमूर्ति अनिल कुमार सिन्हा की एकल पीठ ने पंकज कुमार सिंह और कुमार आलोक की ओर से दायर याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए फैसला सुरक्षित रखने का आदेश दिया है। विदित हो कि उक्त परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक होने की शिकायत राज्य के पांच अलग अलग जिलों से मिली थी। परीक्षा में हुई गड़बड़ियों की शिकायत किए जाने के मद्देनजर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जांच पड़ताल करने के बाद पूरे परीक्षा को रद्द कर दिया था। बाढ़ और कोरोना को लेकर एक्शन में बिहार सरकार, कोरोना वायरस का रिकवरी रेट बढ़कर अठासी प्रतिशत हुआ। सचिव सूचना एवं जनसंपर्क अनुपम कुमार ने बताया कि बिहार में कोविड 19 की वर्तमान स्थिति को लेकर सरकार द्वारा लगातार सभी आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि प्रतिदिन एक लाख से अधिक सैंपल की जांच की जा रही है। सैंपल की जांच में वृद्धि होने के कारण कोरोना संक्रमण की पॉजिटिव रेट में लगातार कमी हो रही है, जबकि रिकवरी रेट में उत्तरोत्तर सुधार हो रहा है। आज भी बिहार की रिकवरी रेट लगभग अट्ठासी प्रतिशत है, जो राष्ट्रीय औसत से लगभग ग्यारह प्रतिशत अधिक है। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक दलों के बीच सियासी तूफान थम नहीं रहा है। जदयू और लोजपा में 36 का आंकड़ा और अधिक गहराता जा रहा है। इसी बीच राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने नया धमाका कर दिया है। बिहार के 30 सालों के शासन पर ही सवाल खड़ा कर दिए हैं। लोजपा की नई चाल से एनडीए में तो बेचैनी है ही, हम के मुखिया जीतन राम मांझी को मिर्ची लग गई है। उन्होंने चिराग के साथ ही उनके पिता रामविलास पासवान के कार्यों पर ही सवाल खड़ा कर दिया है।
तेजस्वी यादव ने एक बार फिर सीएम नीतीश पर बोला हमला, कहा युवाओं की दो पीढ़ियों को बेरोजगार कर दिया। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले तमाम राजनीतिक दल एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से राज्य की नीतीश सरकार पर हमला बोला है। तेजस्वी अपने ट्वीट में लिखा है कि बिहार सीएम नीतीश कुमार जी से आप उनके कर कमलों द्वारा बिहार को सौंपी गई रिकॉर्ड तोड़ बेरोजगारी और पलायन पर सवाल करेंगे तो वो गुस्से से लाल हो जाएंगे, क्योंकि युवाओं की दो पीढ़ियां बर्बाद करने के बाद जवाब देने के लिए कुछ है ही नहीं। अगली बड़ी खबर गया से सामने आ रही है, जहां पर एक घर में डकैती करने के बाद 16 साल की लड़की को मुंह बांधकर घर से उठाकर ले गए, जिसके बाद पुलिस ने प्रेम प्रसंग कहा तो भड़का लोगों का गुस्सा। यहाँ दिगारा में बीती रात अपराधियों ने डकैती की बड़ी वारदात को अंजाम दिया। डकैतों ने महिला के साथ मारपीट की, 16 साल की लड़की का मुंह व हाथ बांधकर उसे उठाकर ले गए। डकैती और लड़की को अगवा किए जाने से परिवार में कोहराम मचा है। वहीं पुलिस के बिगड़े बोल से लोगों का गुस्सा उफान रहा है। शुक्रवार सुबह पुलिस मौके पर पहुंची और कहा कि मामला प्रेम प्रसंग लग रहा है। इतना सुनते ही गांव वाले लोग भड़क गए और पुलिस वालों को खदेड़ने लगे। लोगों का गुस्सा देख पुलिस के जवान जान बचाकर भागे। अगली बड़ी खबर सुशांत आत्महत्या केस मामले को लेकर है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने सुशांत के हाउस मैनेजर सैमुअल मिरांडा को हिरासत में लिया। टीम ने रिया के घर पर भी तलाशी ली, भाई शौविक को अपने साथ ले गई। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने पहली बार रिया चक्रवर्ती और सुशांत के हाउस मैनेजर रहे सैमुअल मिरांडा के घर छापेमारी की। दोनों के घर करीब ढाई घंटे तलाशी ली गई। रिया के घर पर उसके भाई शौविक चक्रवर्ती के ड्रग्स कनेक्शन मामले में सबूत तलाशे गए। एनसीबी की अलग अलग टीमें दोनों के घर सुबह साढ़े छह बजे ही पहुंच गई थी। एनसीबी ने ड्रग्स के मामले में जैद विलात्रा, अब्दुल बासित परिहार समेत अब तक पांच लोगों को गिरफ्तार किया है। ऐसा बताया जा रहा है कि इन्होंने रिया, उनके भाई शौविक और मिरांडा से कनेक्शन की बात कबूली है। और कोविक और उसके दोस्त के बीच हुई ड्रग्स चैट सामने आई थी, जिसमें वह ड्रग डीलर के नंबर दे रहा था। कमला नदी की बाढ़ से मिथिला को मिलेगी मुक्ति, जयनगर में बनेगा बराज, खर्च होंगे 405 करोड़ रुपए। मधुबनी जिले के जयनगर में कमला नदी पर निर्मित पुराने वियर को अत्याधुनिक बराज में बदलने के लिए जल संसाधन विभाग ने 405 करोड़ एस्टीमेट तैयार कर लिया है। बराज के निर्माण से मिथिला के बड़े क्षेत्र को कमला नदी की बाढ़ से राहत मिलेगी। साथ ही मधुबनी जिले में चौवालीस हजार नौ सौ साठ हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा प्राप्त होगी, जिससे मुख्यतः जयनगर, बासोपट्टी, खजौली, लदनिया, कलुआही और हरियाली प्रखंड के किसान लाभान्वित होंगे।
Bihar BSSC inter level one मुख्य परीक्षा की तारीख घोषित। बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने इंटरमीडिएट लेवल वन की मुख्य परीक्षा की तारीख घोषित कर दी है। प्रथम इंटर लेवल मुख्य परीक्षा 2014 का आयोजन अब 14 अक्टूबर को किया जाएगा। बीएसएससी के ताज़ा नोटिस के अनुसार जो उम्मीदवार बीएसएससी के विज्ञापन संख्या जीरो छः जीरो छः जीरो वन वन फोर की प्रारंभिक परीक्षा में सफल हुए हैं, वे अब 14 अक्टूबर 2020 को मुख्य परीक्षा में भाग लेंगे। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे बोले, चार हजार डॉक्टर और स्वास्थ्य विभाग में बारह हजार छः सौ इक्कीस पदों पर बहाली जल्द होगी। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में महज तीन साल में स्वास्थ्य विभाग के विभिन्न कोटि में इक्कीस हजार पाँच सौ तीस नियुक्तियां हुई है। चार हजार डॉक्टर की नियुक्ति इस माह होने वाली है। वहीं राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत सितंबर में सामान्य चिकित्सक के दो सौ इक्कीस, विशेषज्ञ चिकित्सक के चार सौ, जीएनएम के चार हजार व एएनएम के आठ हजार समेत बारह हजार छः सौ इक्कीस पदों के लिए विज्ञापन निकलने वाला है। तो इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। डेली बिहार की बड़ी खबरों को जानने के लिए आप Bihari Media को जरूर सब्सक्राइब करें।